हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi Shah and I welcome you all to Magnet Brains, जहां आपको मिलता है 100% education free from kindergarten to 12th class. आज हम करने वाले हैं class 12th accounts का chapter number 8, dissolution of partnership firm. हम लोगों ने बहुत अच्छे से इसके कॉन्सेप्ट्स इन डिटेल देख चुके हैं। अब हम जल्दी से उन कॉन्सेप्ट्स को दिमाग में रखते हुए अपने practical problems स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो बेसिकली हम जो डिस्कस करेंगे अभी कुछ क्वेश्चंस, वो सारे जर्नल एंट्री पर बेस्ड होने वाले हैं। ठीक है, तो बेसिकली आपको ये पता है, हमने जो डिटेल में कॉन्सेप्ट्स में डिस्कस किया था, आपको डायरेक्टली इन क्वेश्चंस पे नहीं कूदना है, आपको पहले पूरे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से देखने हैं और उसके बाद फिर इन क्वेश्चंस वाले वीडियोस को देखना है। चलिए, तो क्या होता है जब कोई फर्म डिसॉल्व होती है, फर्म बंद हो रही है, ठीक है, डिसकंटिन्यू कर रहे हैं बिजनेस, तो फर्म को क्या करना होगा? फर्म को अपने जो असेट्स हैं, ठीक है, उनको मार्केट में बेच के पैसा मिलेगा, ठीक है, कैश मिलेगा, और उस कैश को फर्म क्या यूज करेगी? अपनी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करने में। समझ में आ रहा है? ये बिल्कुल उसी तरह से है। एग्जाम्पल, आप आज इस सिटी में रह रहे हो, एक सिटी में रह रहे हो, ठीक है, आप रेंट पर रह रहे हो, अब आप चेंज कर रहे हो दूसरी सिटी, अपनी लोकेशन चेंज कर रहे हो, तो क्या करोगे? आपका जो भी सामान है, आपका फर्नीचर है, ठीक है, उन सबको क्या करोगे? बेचोगे यहाँ पर। समझ में आ रहा है? तो सबको बेच के ख़त्म करोगे, अपने जो भी ड्यूज़ हैं, रेंट पेमेंट करना है, जो भी रिमेनिंग, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह देना है, वो सब पे ऑफ करके आप अपने सारे ड्यूज़ यहाँ से क्लियर करके आप नई सिटी में मूव हो जाओगे। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर भी फर्म अब बंद हो रही है, ठीक है, हमेशा हमेशा के लिए बंद हो रही है। तो फर्म क्या करेगी? उसके जो भी असेट्स हैं, फर्नीचर है, प्लांट एंड मशीनरी है, कंप्यूटर है, एक्स वाई जेड जो भी है, लैंड एंड बिल्डिंग, वो सब बेचेगी, ठीक है। उससे उसको जो पैसा मिलेगा वो अपने ड्यूज़, अपनी लाइबिलिटीज़, अपनी उधारियाँ चुकाएगी, अपने लोन पूरे करेगी। समझ में आ रहा है? तो ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है आपका। अब ये जो पूरी कहानी है ये कौन से अकाउंट में समराइज होती है, इसके लिए हम क्या बनाते हैं? इसके लिए हम बनाते हैं रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है। तो रियलाइजेशन अकाउंट में हम क्या करते हैं, यही पूरा प्रोसेस जो है हम ये रियलाइजेशन अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं। देखो क्या होता है, देखो बैलेंस शीट है आपकी, ठीक है, ये हो गया लाइबिलिटी साइड, ये हो गया असेट साइड। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर असेट्स के जो आइटम्स हैं जो आप मार्केट में बेच सकते हो, ठीक है, इन सब का डेबिट बैलेंस है, तो इनको मारने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट। तो आप इनको रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में लेके जाओगे, ठीक है, सारे असेट्स को मार के यहाँ पर लेके जाओगे। सिमिलरली लाइबिलिटीज का क्रेडिट बैलेंस होता है, इनको मारने के लिए डेबिट करेंगे, तो क्रेडिट किसको करेंगे, रियलाइजेशन अकाउंट। तो लाइबिलिटीज के जो आइटम्स हैं जिनको आपको पे ऑफ करना है उनको आप यहाँ पर मार के ले जाओगे।
तो पहला स्टेप क्या हो गया, बैलेंस शीट के असेट्स और लायबिलिटीज जो भी हैं, ठीक है, जो आपको पे ऑफ कर रहे हैं या जो असेट्स आप बेच सकते हो मार्केट में, उन सबको मारकर हम रियलाइजेशन अकाउंट में ले जाएंगे। इतना समझ में आ गया। अब दूसरा प्रोसेस क्या है, उसके बाद दूसरा स्टेप, अब इन असेट्स को हम बेचेंगे, ठीक है, तो जो भी हमें पैसा आएगा असेट से, ठीक है, तो क्या एंट्री होगी, कैश आ रहा है, कैश या बैंक में पैसा आ रहा है तो कैश या बैंक अकाउंट डेबिट होगा, तो क्रेडिट क्या हो जाएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। तो यहाँ पर आपका जो भी कैश या बैंक आपको असेट्स बेच के मिलेगा, ठीक है, जो भी पैसा, वो आप यहाँ पे क्रेडिट साइड में लिखोगे। और लाइबिलिटीज को जब आप पे ऑफ करोगे, समझ में आ रहा है, तो आपका कैश या बैंक जाएगा, समझ में आ रहा है, तो आपको क्या करना होगा, कैश या बैंक को क्रेडिट करना होगा, तो आप डेबिट किसको कर दोगे, रियलाइजेशन अकाउंट को। तो रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में आप कैश या बैंक लिख दोगे जो आप लाइबिलिटीज को पे ऑफ कर रहे हो। तो आपकी एंट्री क्या हो जाएगी, realisation account debit to bank, ठीक है। तो पहली स्टेप क्या थी, जितने भी असेट्स लाइबिलिटीज हैं उनको मारा रियलाइजेशन अकाउंट में ले जाके। तो अब हमारी बैलेंस शीट खाली हो चुकी है। अब क्या करेंगे, असेट से जो भी पैसा मिल रहा है, तो अब हम लेन देन के टर्म में बात करेंगे। अब अगर पैसा मिल रहा है तो कैश या बैंक आ रहा है तो हम कैश अकाउंट डेबिट करेंगे और रियलाइजेशन अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। अगर कैश या बैंक जा रहा है किसी भी कारण से, ठीक है, पे ऑफ कर रहे हैं या कुछ एक्सपेंसेस हो रहे हैं, तो हम रियलाइजेशन को अकाउंट को डेबिट करेंगे और कैश या बैंक को क्रेडिट करेंगे क्योंकि पैसा जा रहा है। समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको दो पर्सपेक्टिव से मैंने आपको बताया था, आपको रियलाइजेशन अकाउंट को देखना है। चलिए, तो बस अब जल्दी से मैंने आपको कॉन्सेप्ट रिवीजन करवा दिया। अब जल्दी से हम बढ़ते हैं आगे practical problems पे। Question number 1, land and building book value rupees 1,60,000। एक लैंड एंड बिल्डिंग थी आपकी बैलेंस शीट में जो 1,60,000 रुपये बुक वैल्यू पे दिख रही थी, उसको बेचा गया कितने के लिए, 3 लाख रुपए में, through a broker who charged 2% commission on the deal. तो एक ब्रोकर ने आपकी ये लैंड एंड बिल्डिंग को बिकवाया है और उसने 2% कमीशन आप पे आपसे चार्ज किया है। Journalise the transaction at the time of dissolution of the firm. तो हमें इस ट्रांजैक्शन को जर्नलाइज करना है। समझ में आ रहा है? तो देखो एक चीज़ तो समझ जाओ, आपको सिर्फ ये सेल वाली एंट्री करनी है बेसिकली। जब आपकी लैंड एंड बिल्डिंग बेची गई तब क्या एंट्री होगी, लेकिन उसके पहले जो एंट्री हो चुकी है वो क्या हुई होगी। ये लैंड एंड बिल्डिंग जो बैलेंस शीट में दिख रही है, ठीक है, इसको मार के लेकर गए होंगे कहाँ पर, रियलाइजेशन अकाउंट में। तो आपकी एंट्री क्या हुई होगी, realisation account debit to land and building account, ठीक है। तो बेसिकली जब हम बैलेंस शीट के असेट्स को मारकर रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर रहे थे तब आपका ये 1,60,000 ये वाली एंट्री हो चुकी होगी, ठीक है। तो अब आपका लैंड एंड बिल्डिंग बुक्स में नहीं दिख रहा है क्योंकि आपने उसको मारकर रियलाइजेशन अकाउंट में डाल चुका है। अब हमें सीधे सीधे जो मेन सोल्यूशन यहाँ पर जो जर्नल एंट्री देनी है इस क्वेश्चन के लिए वो क्या होगी। जब आप इस लैंड एंड बिल्डिंग को बेचोगे ठीक है। जब इस लैंड एंड बिल्डिंग को बेचोगे तो क्या होगा, अब आपको लेन देन के टर्म्स में सोचना है, आपका असेट मर चुका है, ठीक है। अब इस असेट को बेचने से आपको पैसा आएगा, ठीक है, कितना पैसा आएगा आपको? वैसे तो 3 लाख मिलना चाहिए था, लेकिन जो ब्रोकर है वो उसमें से अपना 2% कमीशन काट लेगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर हम पहले कैलकुलेट कर लेते हैं ब्रोकरेज क्या होगा, ब्रोकरेज और कमीशन। तो अगर आपको ब्रोकर ने 3 लाख रुपए में लैंड एंड बिल्डिंग को बिकवा के दिया तो वो 3 लाख रुपए पे 2% चार्ज करेगा अपना कमीशन। समझ में आ रहा है? तो ये कितना हो जाएगा, 3 लाख पे 2% दैट इज 6,000। तो क्या होगा, आपको जो, जो भी कस्टमर आपसे लैंड एंड बिल्डिंग खरीद रहा है, ठीक है, वो 3 लाख रुपए देगा, लेकिन ब्रोकर जो है अपना ये वाला अमाउंट आपको 6,000 रुपये ब्रोकर को कमीशन देना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? तो बेसिकली यहाँ पर आप ब्रोकरेज एक्सपेंस अकाउंट डेबिट नहीं करोगे। क्यों नहीं करोगे? ब्रोकरेज या कमीशन को आप अकाउंटिंग नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फर्म तो ऑलरेडी बंद हो रही है, हम तो इसकी अब अकाउंटिंग ही बंद करना चाह रहे हैं, तो अब हम नई चीज़ों की अकाउंटिंग क्यों करेंगे? ठीक है, आप ऑलरेडी उसके बैलेंस शीट के सारे आइटम्स खाली कर रहे हो, तो अब आप नई चीज़ों को क्यों अकाउंट फॉर करोगे? नहीं करोगे। ठीक है, तो सारी चीज़ों को रूट क्या करना है, रियलाइजेशन से। तो बस हमें क्या ध्यान रखना है, पहले तो रियलाइजेशन अकाउंट में सारे असेट्स और लाइबिलिटीज़ को ले जाके मारना है, और दूसरी चीज़ क्या याद रखनी है, क्या मिल रहा है और क्या दे रहे हैं कैश या बैंक के टर्म्स में। तो यहाँ पर क्या आपको मिलेगा, नेट क्या मिलेगा आपको, ध्यान से, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं net amount received on sale of land and building. तो नेट अमाउंट आपको कितना रिसीव हो जाएगा लैंड एंड बिल्डिंग की सेल पे, 3 लाख रुपए आपको मिलना चाहिए था, बट उसमें से आप 6,000 रुपए ब्रोकर को दे दोगे तो आपको नेट मिल जाएगा 2,94,000। तो आप डायरेक्टली इस नेट अमाउंट से आपकी एंट्री करोगे, दैट इज क्या एंट्री करोगे जल्दी बताओ, 2,94,000 मिला मतलब कैश या बैंक अकाउंट डेबिट होगा, ठीक है, पैसा मिला, रोकड़ा मिला, तो कैश या बैंक अकाउंट डेबिट, और क्रेडिट किसको कर दोगे, रियलाइजेशन अकाउंट को। समझ में आ गया? तो ये हो जाएगा आपका 2,94,000, 2,94,000। तो यहाँ पर हम नरेशन लिख लेंगे, being land and building रियलाइज्ड, ठीक है। तो लैंड एंड बिल्डिंग को आपने बेचकर इतना पैसा कमाया। क्लियर हो गया ये एंट्री, ठीक है। इसको मैंने थोड़ा इसलिए आराम से और डिटेल में समझाया ताकि आगे की आपको क्वेश्चंस में आसानी हो, ठीक है। तो हमने पहले कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लिया और उसके बाद हमने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया। तो आपको ये एंट्री नहीं दिखानी है, ठीक है। ये मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया है कि सबसे पहले स्टेप में आपने इसको ऑलरेडी रियलाइजेशन अकाउंट में जाके मार चुका होगा। अब आप इस असेट को बेचने निकल रहे हो तो आपको 3 लाख की डील मिल रही है, जिसमें से आपको नेट ब्रोकरेज कमीशन 6000 रुपये का देना है, तो आपको नेट अमाउंट 2,94,000 मिलेगा। तो जो मिलेगा बस उस पर ध्यान रखना है, ठीक है। तो कैश या बैंक अकाउंट डेबिट मिलेगा 2,94,000 और रियलाइजेशन अकाउंट को क्रेडिट कर दोगे 2,94,000 से। क्लियर हो गया? ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1, समझ में आ गया? चलो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। इसमें दो पार्ट्स हैं। ए पार्ट देखते हैं पहले। What journal entry will be passed when an unrecorded liability of 15,000 is settled at rupees 10,000 and paid by X, a partner on the dissolution of a firm. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक 15,000 की लाइबिलिटी है लेकिन वो अनरिकॉर्डेड है, बुक्स में रिकॉर्ड नहीं की गई है, तो अब भी हम उसको फिर से रिकॉर्ड नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें नई चीज़ें यहाँ पर अकाउंट फॉर नहीं करनी। समझ में आ रहा है? तो जो अनरिकॉर्डेड थी उसको अनरिकॉर्डेड ही रहने दो। हम सीधे जो सेटलमेंट पार्ट पे आते हैं, 10,000 रुपये पे किया इस लाइबिलिटी को सेटल करने के लिए, तो पेमेंट किया, अगेन लेन देन हो रहा है तो पेमेंट किया, तो यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से, आपका अगर कैश या बैंक के थ्रू पेमेंट होता तो आप क्या करते, कैश या बैंक को क्रेडिट करते, ठीक है, और डेबिट किसको करते, रियलाइजेशन अकाउंट को। तो यहाँ पर ए पार्ट में हम लिख लेते हैं रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट करेंगे क्योंकि हम पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो पेमेंट हम डेबिट साइड से करेंगे। अब लेकिन यहाँ पर फर्म पे नहीं कर रही है 10,000 रुपये, ये फर्म का पार्टनर है एक्स, वो पे कर रहा है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, इसलिए क्रेडिट हम क्या कर देंगे, यहाँ पे कैश या बैंक नहीं करेंगे, हम एक्स का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर देंगे, टू एक्सेस कैपिटल अकाउंट। तो बेसिकली क्या है, ये फर्म ने एक्स का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट इसलिए किया कि फर्म ने क्रेडिट किया मतलब सर पे बोझ आ गया फर्म के कि उसको एक्स को ये वापस करना है, ठीक है। एक्स ने फर्म के बिहाफ पे 10,000 रुपये दे दिए हैं इस लाइबिलिटी के अगेंस्ट, तो इसका एडजस्टमेंट उसके कैपिटल अकाउंट से कर दिया जाएगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर लिख लेते हैं बीइंग अनरिकॉर्डेड liability settled by X, ठीक है। तो एक अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी थी, तो आप ये नहीं करोगे यहाँ पर गलती से भी कि पंद्रह हज़ार की पहले लाइबिलिटी को आप रिकॉर्ड करोगे, जो पुराने चैप्टर्स में करते थे जब रीवैल्यूएशन करते थे, बट यहाँ पे रीवैल्यूएशन नहीं हो रहा है, यहाँ पर रियलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। आपको ये डिफरेंस समझना पड़ेगा। आपके एडमिशन, डेथ, रिटायरमेंट सब में आप रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाते थे, लेकिन यहाँ पर dissolution में रीवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनता है। यहाँ पे हमें असेट्स और लाइबिलिटीज़ को ख़त्म करना है, बैलेंस शीट को ख़त्म करना है, इसलिए हम रियलाइजेशन अकाउंट में उनको ले जाके मारते हैं और फिर वहीं से उनका पेमेंट या लेन देन जो भी होता है वो वहाँ से करते हैं। समझ में आ रहा है? तो डायरेक्टली दस हज़ार रुपये पे कर दिया, ए पार्ट क्लियर हो गया। तो दस हज़ार पे किया गया एक्स पार्टनर के द्वारा, तो आपकी एंट्री हो जाएगी realisation account debit to X's capital account. चलो बी पार्ट आ जाते हैं। What journal entry will be passed when a machine having book value of fifteen thousand is given to Rakesh, a creditor of twenty two thousand. तो अब ध्यान से सुनना, राकेश है एक क्रेडिटर, ठीक है, तो बेसिकली हमने उधारी ली है राकेश से कितनी, बाईस हजार रुपए की। तो फर्म ने बाईस हजार रुपए की उधारी ली है। क्या डिसाइड किया गया कि यहाँ पर बुक वैल्यू एक मशीनरी की है फिफ्टीन थाउजेंड, वो हम राकेश को देंगे at agreed valuation of twelve thousand towards partial payment of his dues. तो क्या बोल रहे हैं, ये जो बाईस हज़ार की उधारी है इसको हम किस तरह से चुका रहे हैं। तो फर्म बोल रही है कि ये बाईस हज़ार की उधारी राकेश मैं तुमको बारह हज़ार की वैल्यूएशन, बुक वैल्यू तो पंद्रह हज़ार है बट उसका अग्रीड वैल्यूएशन बारह हज़ार किया जाएगा, तो मैंने तुम्हें बारह हज़ार में ये मशीन दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये मशीन दी बारह हज़ार की, मतलब बेसिकली क्या दिया, असेट दिया। तो बाईस हज़ार का पेमेंट आपने किस तरह से किया, बारह हज़ार रुपये का असेट के थ्रू किया और बचा हुआ दस हज़ार आप कैश या बैंक के थ्रू करोगे। समझ में आ रहा है? तो दस हज़ार रुपये आप मॉनेटरी टर्म्स में, पैसों के टर्म्स में दोगे और ये बेसिकली आप काइंड के टर्म्स में दे रहे हो, ठीक है, असेट के टर्म्स में दे रहे हो। तो हमने ये चीज़ देखी है, अगर कभी भी किसी लाइबिलिटी को, किसी उधारी को पे ऑफ किया जा रहा है किसके द्वारा, असेट के द्वारा, समझ में आ रहा है, असेट पे ऑफ, असेट के थ्रू उस लाइबिलिटी को सेटल किया जा रहा है, तो क्योंकि लाइबिलिटी और असेट आपस में एडजस्ट हो रहे हैं, कोई भी लेन देन नहीं हो रहा है पैसों के टर्म्स में, समझ में आ रहा है, तो इसीलिए उसकी हम कोई भी एंट्री नहीं करेंगे। तो आपका जो ये वाला पार्ट है ना, ये इसकी नो एंट्री होगी, तो बाईस हज़ार में से जो आप बारह हज़ार की मशीन दे के सेटल कर रहे हो, असेट के बदले लाइबिलिटी, लाइबिलिटी के बदले असेट आप दे रहे हो बेसिकली, तो यहाँ पर इसका कोई भी एंट्री नहीं होगी, कोई जर्नल एंट्री नहीं होगी। सीधे सीधे सिर्फ और सिर्फ ये जो दस हज़ार रुपये आप कैश या बैंक, दैट इज रोकड़े में, दैट इज पैसों में आप दे रहे हो, ठीक है, उसको आप यहाँ पर रिकॉर्ड करोगे। तो क्या एंट्री करोगे? देखो जब भी पैसा दे रहे हो तो ये सोचो कैश या बैंक क्या होगा, क्रेडिट होगा, ठीक है। पैसा जा रहा है तो डेबिट क्या हो जाएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। तो realisation account debit to cash और बैंक अकाउंट कितना, ten thousand, being balance amount due to creditor paid, ठीक है। तो जो भी असेट के थ्रू सेटल करने के बाद बाईस हज़ार में से बारह हज़ार सेटल करने के बाद जो बैलेंस अमाउंट दस हज़ार बचा वो हम पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो फर्स्ट एंट्री आपकी क्या हो जाएगी, realisation account debit credit ex capital account by ten thousand, ठीक है। एंड दूसरी एंट्री क्या हो जाएगी, realisation account debit to cash और बैंक अकाउंट बाय टेन थाउजेंड। समझ में आ गया? ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू, क्लियर हो गया, इसमें कोई भी डाउट तो नहीं है। यहाँ पर बस एक नोट डाल देना, no journal entry will be passed for settlement of liability via giving asset, ठीक है। तो असेट देकर जो आप लायबिलिटी सेटल कर रहे हो उसके लिए कोई भी जर्नल एंट्री पास नहीं की जाएगी, क्योंकि उसके, उस केस में आपका कोई भी कैश या मॉनेटरी टर्म्स में एक्सचेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। समझ में आ गया? चलो जल्दी से देख लो, क्वेश्चन नंबर टू क्लियर है, कोई डाउट हो तो पूछ लो। आगे बढ़ते हैं, question number three, pass journal entries in the following cases. तो अब आपको ये बहुत सारे केसेस दिए हुए हैं, आपको इन हर केस के लिए जर्नल एंट्री पास करनी है। चलो तो यहाँ पर ध्यान से एक एक केस देखते जाएंगे और अपना कॉन्सेप्ट लगाते जाएंगे। सबसे पहले क्या बोला गया है, realisation expenses were rupees five thousand. तो फर्म को पाँच हज़ार रुपये के रियलाइजेशन एक्सपेंसेस हुए। रियलाइजेशन एक्सपेंसेस क्या होता है, बेसिकली आप असेट्स को जब मार्केट में बेचने निकलते हो तो उनको रियलाइज करने के रिगार्डिंग जो भी खर्चे होते हैं छोटे मोटे, वो आप उनको क्या बोल देते हो, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस। अब रियलाइजेशन एक्सपेंसेस नाम का आप कोई नया हेड नहीं खोलोगे एक्सपेंसेस का, क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी वाइंड अप कर रहे हैं, हमारी फर्म डिसॉल्व हो रही है, ठीक है, हम सब कुछ समेट रहे हैं, हम अपना सब कुछ निपटा रहे हैं, तो अकाउंटिंग, नई चीज़ों की अकाउंटिंग हम नहीं करेंगे। इसीलिए हमें क्या करना होगा, एक केस में पैसा तो जा रहा है, ठीक है, ध्यान से फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपकी जेब से जा रहा है तो कैश या बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन एक्सपेंसेस जब भी खर्चे होंगे, ठीक है, तो आप उन खर्चों का नाम नहीं लिखोगे, आप डायरेक्टली रियलाइजेशन अकाउंट को ही डेबिट कर दोगे। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा और टू बैंक या कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। तो फर्स्ट आपकी एंट्री समझ में आ गई, ठीक है। अगर ये नॉर्मल अकाउंटिंग होती तो यहाँ पर क्या करते आप, यहाँ पर आप realisation expenses account debit to cash या बैंक करते, बट यहाँ पर क्योंकि फर्म डिसॉल्व हो रही है, यहाँ पर नई चीज़ों को हमें और नहीं लेकर आना है, जो पुरानी चीज़ें हैं उनको बस ख़त्म करना है, तो इसीलिए हम सारा ये हिसाब किताब जो है सिर्फ एक account that is realisation account के थ्रू सारी चीज़ें रूट करेंगे। समझ में आ रहा है? तो ये हो गया आपका ए पार्ट। चलो तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बीइंग रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेड। चलिए ए पार्ट खत्म, अब आ जाते हैं बी पार्ट पे। देखो बी पार्ट में क्या बोला है, expenses of realisation rupees six hundred but paid by Mohan a partner. अब फर्म के खर्चे थे, फर्म का एक्सपेंस था छह सौ रुपये, ठीक है, तो यहाँ पर खर्चे को डेबिट नहीं करेंगे, खर्चे की जगह किसको डेबिट कर देंगे, रियलाइजेशन अकाउंट को। तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट हो गया, लेकिन वो फर्म ने पे नहीं किया, वो मोहन जो पार्टनर था उसने पे किया, कितना, छह सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर क्लियरली कैश या बैंक की जगह किसका कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, मोहन का, तो टू मोहन्स कैपिटल अकाउंट। तो उसने जो भी पे किया है खर्चा फर्म के बिहाफ पे, वो उसके कैपिटल अकाउंट से हम एडजस्ट कर देंगे। चलो तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट छः सौ रुपये, फर्म ने अपना बेसिकली जो खर्चा था उसके अगेंस्ट रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर दिया और क्रेडिट कर दिया किसको, मोहन को, क्योंकि मोहन ने फर्म के बिहाफ पे छः सौ रुपये दे दिया है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं being realisation expenses paid by Mohan, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये बी पार्ट भी क्लियर हो गया। चलो next, Mohan, one of the partners of the firm, was asked to look into dissolution of the firm for which for which he was allowed a commission of rupees two thousand. तो यहाँ पर क्या बोला गया कि मोहन जो पार्टनर है, क्या बोला सारे पार्टनर्स की, मोहन तुम एक काम करो, ये जो फर्म का dissolution हो रहा है, ये पूरा प्रोसेस जो है, ये पूरी जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तुम ये कर लो, ठीक है, तुम ये पूरी इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल लो, ठीक है, देख लो कैसे क्या प्रोसेस हो रहा है, उसके बदले तुमको हम कमीशन दे देंगे दो हज़ार रुपये का। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो यहाँ पर फर्म ने मोहन को बोला कि हम तुम्हें कमीशन दे देंगे, तो फर्म के लिए तो खर्चा है, आ रहा है समझ में? तो खर्चे के लिए क्या करेगी फर्म, डेबिट, कमीशन अकाउंट को डेबिट नहीं करेगी क्योंकि नया नई चीज़ें नहीं खोलनी है, तो रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर देंगे हम।
ठीक है, तो यहाँ पर टू थाउजेंड रुपीज़ का जो कमीशन है उसके अगेंस्ट हम रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर देंगे। अब ये किसको देना है, ये मोहन को देना है, ठीक है, तो क्लियरली यहाँ पर क्रेडिट क्या हो जाएगा, मोहन का कैपिटल अकाउंट, तो टू मोहन्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है, टू थाउजेंड। तो यहाँ पर हम लिख देंगे being commission due to Mohan, ठीक है। तो मोहन को दो हज़ार रुपये का जो कमीशन देना था उसकी आपने जर्नल एंट्री कर ली, तो अपना खर्चा भी बुक कर लिया रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट करके बेसिकली, ठीक है। और किसको देना है, मोहन को देना है, तो इसलिए मोहन का कैपिटल अकाउंट क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। क्यों? क्योंकि मोहन को मिलेगा तो उसको जो भी मिलेगा तो उसका कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा। चलो next D part, motor car of book value rupees fifty thousand taken by a creditor of book value of rupees forty thousand in settlement, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, एक क्रेडिटर था चालीस हज़ार रुपये का, जिसको चालीस हज़ार लेने थे फर्म से, उसने कहा एक काम करो फर्म, तुम अपनी मोटर कार जो है जो पचास हज़ार रुपये की है वो मुझे दे दो, मैं मान लूँगा कि तुमने मेरी पूरी लाइबिलिटी सेटल कर दी, ठीक है। तो यहाँ पे अगेन यहाँ पे सेटलमेंट तो हो रहा है, लेकिन क्या मॉनेटरी टर्म्स में हो रहा है? नहीं, यहाँ पर लाइबिलिटी को चुकाया जा रहा है किस के थ्रू, असेट के थ्रू, ठीक है। लाइबिलिटी को सेटल किया जा रहा है असेट पे कर कर, असेट के थ्रू, समझ में आ रहा है? तो जब भी लाइबिलिटी और असेट आपस में एडजस्ट होते हैं तो क्या एंट्री होती है? नहीं। तो यहाँ पर हम डी का लिख देंगे no entry will be passed, तो कोई एंट्री पास नहीं की जाएगी, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो no entry will be passed for asset taken over by creditor, ठीक है। तो कोई भी क्रेडिटर असेट को जब टेक ओवर कर लेगा, असेट और लाइबिलिटी का आपसी एडजस्टमेंट हो रहा होगा, तब हम कोई भी जर्नल एंट्री पास नहीं करेंगे। तो बस ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, इजी था, समझ में आ रहा है? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। Pass journal entries for the following. First A part है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं हम, ये हो जाएगी जर्नल एंट्रीज। चलिए तो ए पार्ट देखते हैं क्या बोला गया है। Realisation expenses of rupees ten thousand were to be met by Mohan a partner but were paid by firm. तो यहाँ पर खर्चे, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस बेयर करने का की जिम्मेदारी किसकी थी? मोहन की थी। लेकिन यहाँ पे कौन पे कर रहा है? फर्म पे कर रहा है, ठीक है। तो फर्म पे कर रही है तो कैश या बैंक तो क्रेडिट होगा क्योंकि पैसा जा रहा है, लेकिन डेबिट क्या होगा? क्या फर्म का खर्चा था जो वो रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट करे? नहीं, फर्म का खर्चा नहीं था, इसीलिए वो रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट नहीं करेगी।
लेकिन फर्म ने मोहन के बिहाफ पे वो पे कर दिया, तो यहाँ पर फर्म किससे वसूलेगी, मोहन से लेगी, तो मोहन का कैपिटल अकाउंट डेबिट कर देंगे। ठीक है, तो बहुत सिंपल लॉजिक है, जब भी पार्टनर को पैसा देना है किसी भी सिचुएशन में उसका कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर दो। ठीक है, उस, वो बेसिकली उसको दिमाग में रखो कि ये अभी हमारा इस चीज़ के लिए क्रेडिटर बन गया है, तो इसलिए उसको हम एज क्रेडिटर ट्रीट करेंगे। लेकिन जब भी पार्टनर से पैसा लेना है, ठीक है, तो उसको बिल्कुल डेटर की तरह ट्रीट करो, तो इसलिए उसका कैपिटल अकाउंट को हम क्या कर देंगे, डेबिट। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो मोहन्स कैपिटल अकाउंट डेबिट कर देंगे। टू, फर्म ने पैसा दिया कैश या बैंक अकाउंट, ठीक है, तो फर्म का कैश या बैंक गया दस हज़ार रुपये, तो फर्म ने टेन थाउजेंड क्रेडिट कर दिया और डेबिट किसको कर दिया, मोहन को। तो मोहन से बेसिकली मोहन के बिहाफ पे फर्म ने दस हज़ार रुपये दे दिया है फॉर रियलाइजेशन एक्सपेंसेस। तो यहाँ पर लिख लेते हैं being expenses paid on behalf of Mohan. चलो ए पार्ट क्लियर हो गया। चलो बी पार्ट पे आते हैं। Mahesh a partner was paid remuneration of rupees twenty five thousand and he was to meet all expenses. अब यहाँ पर क्या बोला, फर्म ने बोला कि महेश तुम जो हमारे पार्टनर हो तुम्हें हम पच्चीस हज़ार रुपये दे देंगे और जितने भी खर्चे हैं, ठीक है, अब वो तुम समझना, ठीक है, वो तुम मैनेज करो। बेसिकली जैसे हमारे पापा मम्मी हमें पॉकेट मनी दे देते हैं, ठीक है, कि आपको चलो हर महीने वन थाउजेंड रुपीज़ दिया, बोला अब तुम्हारे जो भी पेट्रोल के खर्चे हैं, मोबाइल रिचार्ज है, वो तुम उसमें से मैनेज करना। तो इसी तरह से यहाँ पर भी फर्म ने महेश को बोला कि मैं तुम्हें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दे दूँगी, ठीक है, और तुम्हें सारे खर्चे यहाँ पर करने पड़ेंगे। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर क्लियरली जो पच्चीस हज़ार फर्म ने महेश को दिए एज रेम्यूनरेशन, ठीक है, तो ये फर्म के लिए तो खर्चा है, समझ में आ रहा है, ये रेम्यूनरेशन जो दिया तो रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर देंगे। और ये किसको देना है पच्चीस हज़ार रुपये, किसको देना है, महेश जो पार्टनर था, तो क्लियरली यहाँ पर पार्टनर को पैसा देना है तो उसका कैपिटल अकाउंट हम क्रेडिट कर देंगे, तो to Mahesh capital account twenty five thousand. आ रहा है समझ में? तो यहाँ पर हम लिख देंगे being remuneration, remuneration paid to Mahesh. आ रहा है समझ में? क्लियर हो गया ये? तो बी वाला पार्ट क्लियर हुआ। मैं फिर से बोल रही हूँ, रेम्यूनरेशन दे रही थी फर्म महेश को, तो वो रेम्यूनरेशन क्या था, खर्चा था फर्म के लिए। तो अब रेम्यूनरेशन अकाउंट डेबिट तो नहीं कर सकते क्योंकि नई अकाउंटिंग हमें नहीं करनी, इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर दिया। और किसको देना है पच्चीस हज़ार, महेश को देना है, इसलिए महेश का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर दिया। समझ में आ रहा है?
तो क्या चीज़ डेबिट हो रही है, क्या चीज़ क्रेडिट हो रही है, हर चीज़ के पीछे लॉजिक है। चलो C part, Suresh a partner was paid remuneration of twenty thousand and he was to meet all expenses. अब यहाँ पर सुरेश जो पार्टनर था उसको रेम्यूनरेशन दे चुका था बीस हज़ार रुपये का, ठीक है। तो बेसिकली क्या किया था फर्म ने, अगेन ये बुक किया होगा रेम्यूनरेशन अकाउंट डेबिट करने की जगह रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट किया, कितना, बीस हज़ार। और किसको दिया, किसको दिया फर्म ने, सुरेश को दिया कि चलो मैं तुम्हें बीस हज़ार रुपये दे रही हूँ, अब तुम इससे अपना पूरा खर्चा मैनेज करना, ठीक है, सारे एक्सपेंसेस मीट करना। तो क्रेडिट किया सुरेश का कैपिटल अकाउंट, तो ये हो जाएगा being remuneration paid to Suresh, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। लेकिन लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट, यहाँ पर क्या बोला गया है, firm paid an expenses of five thousand, लेकिन सुरेश को रेम्यूनरेशन तो दे दिया, लेकिन फर्म को पाँच हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा खर्चा बियर करना पड़ा, ठीक है, जो कि सुरेश को करना चाहिए था, क्योंकि सुरेश को एक बार बीस हज़ार दे दिया, बोला गया कि अब तुम सारे एक्सपेंसेस मीट करना। तो यहाँ पर फर्म ने जो फाइव थाउजेंड का खर्चा किया किसके बिहाफ पे, सुरेश के बिहाफ पे। तो क्लियरली यहाँ पर फर्म ने पैसा तो दिया, तो वो किससे मांगेगी कि सुरेश मैंने तुम तुम्हारे बिहाफ पे पाँच हज़ार का खर्चा किया है, तो अब मैं तुम्हारा कैपिटल अकाउंट डेबिट करूँगी। तो सुरेश कैपिटल अकाउंट डेबिट, और क्रेडिट क्या करेंगे, कैश या बैंक, क्योंकि फर्म का कैश या बैंक गया है जेब से, कम हुआ है कैश या बैंक, तो फाइव थाउजेंड फर्म ने पे किया, इसलिए कैश या बैंक अकाउंट क्रेडिट कर रहे हैं। किसके बिहाफ पे किया, सुरेश के बिहाफ पे किया, तो सुरेश से हमें वो पैसा लेना है, एडजस्ट करना है, तो इसलिए सुरेश का कैपिटल अकाउंट हम डेबिट कर रहे हैं, ठीक है। तो being expenses paid by firm, समझ में आ रहा है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। तीनों पार्ट समझ में आ गए। ये डी पार्ट नहीं होगा बेसिकली, ये सी पार्ट का ही मेन आंसर है, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए किया है, ठीक है, कि ऑलरेडी ये एंट्री हो चुकी होगी कि आप रेम्यूनरेशन पे कर चुके हो सुरेश को, तो realisation account debit to Suresh capital account, and उसके बाद क्योंकि फर्म ने सारे एक्सपेंसेस मीट करने थे सुरेश को, लेकिन फर्म ने पाँच हज़ार का एक्सपेंस जो एक्स्ट्रा किया है उसका बेसिकली रिकवरी कहाँ से होगी, सुरेश के कैपिटल अकाउंट से होगी, ठीक है। तो फर्म ने जो पे किया कैश या बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा और सुरेश के कैपिटल अकाउंट से उस पाँच हज़ार को हम रिकवर करेंगे, इसलिए उसका कैपिटल अकाउंट डेबिट कर दिया। समझ में आ रहा है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सोल्यूशन देख लो, कोई भी डाउट हो तो पूछ लो।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 5, pass a journal entries for the following. तो यहाँ पर भी ए बी सी तीन सिचुएशंस दी हुई हैं, इन सिचुएशन पर बेस्ड हमें जर्नल एंट्रीज पास करनी है। चलो तो एक एक करके सिचुएशन देखते जाएंगे और जर्नल एंट्रीज पास करते जाएंगे। सबसे पहले देखते हैं ए क्या बोल रहा है, देखो realisation expenses were 10,000 and paid by the firm on behalf of Alok. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस 10,000 के थे जो आलोक के बिहाफ पे फर्म ने पे कर दिया, with whom it was agreed at 7500। इसका मतलब क्या है 7500 का? इसका मतलब ये है कि फर्म ने आलोक को 7500 की पॉकेट मनी दे दी। समझ में आ रहा है? बोला फर्म ने कि 7500 लो और जितने भी खर्चे हैं अब तुम मैनेज करो इसमें से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, अब 7500 वाली क्या एंट्री हो जाएगी, ये आपको मेन सोल्यूशन में नहीं दिखानी है तो मैं आपको यहीं पर लिख के बता रही हूँ क्या एंट्री हो जाएगी। फर्म रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट करेगी, ठीक है, क्योंकि फर्म 7500 का बेसिकली रेम्यूनरेशन दे रही है किसको, आलोक को, ताकि वो इस खर्चे को मैनेज कर सके। तो realisation account debit to Alok's capital account 7500, ये एंट्री हुई होगी। लेकिन जो रियलाइजेशन एक्सपेंसेस 10,000 के हुए, क्या हुआ, आलोक को बेयर करना चाहिए था, आलोक को मैनेज करना चाहिए था, यहाँ पर फर्म ने on behalf of Alok पे कर दिए। तो यहाँ पर क्लियरली क्या एंट्री हो जाएगी, ध्यान से, तो फर्म के तो खर्चे नहीं है वो 10,000, तो इसलिए फर्म रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट नहीं करेगी। फर्म ने आलोक के बिहाफ पे खर्चा किया है, तो क्लियरली ये पैसा फर्म किससे लेगी, आलोक से लेगी, ठीक है। तो आलोक कैपिटल अकाउंट डेबिट किया जाएगा, ठीक है। और फर्म ने पे कर दिया तो फर्म का कैश या बैंक कम हो गया, तो इसलिए टू कैश और बैंक अकाउंट कर देंगे। समझ में आ रहा है? तो ये 10,000 रुपए का जो फर्म ने आलोक के बिहाफ पे पेमेंट किया है वो आलोक के कैपिटल अकाउंट से रिकवरी करेंगे, और फर्म ने क्योंकि कैश या बैंक में पेमेंट कर दिया है इसलिए 10,000 क्रेडिट करेंगे कैश या बैंक, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं being realisation expenses paid on behalf of Alok. समझ में आ रहा है? ठीक है, तो जर्नल एंट्रीज बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में समझना, क्योंकि जनरली dissolution से जर्नल एंट्रीज वाला ही क्वेश्चन आता है, तो चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको अच्छे से ये सारे एंट्रीज के कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए, क्यों हम ये कर रहे हैं। चलो बी पार्ट पे आ जाओ। Realisation expenses were 5,000, it was agreed that the firm will bear 2,000। Total खर्चा था 5,000 का रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, जिसमें से फर्म सिर्फ और सिर्फ 2,000 ही बेयर करेगी, मतलब ख-, 2,000 का खर्चा किसका होगा, फर्म का होगा। And the balance by Ravindra a partner. समझ में आ रहा है? तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फर्म का खर्चा सिर्फ 2000 होगा, तो फर्म अपना जो खर्चा बुक करेगी उसके लिए नया हेड नहीं खोलेगी, उसको रियलाइजेशन अकाउंट से ही रूट करेगी। तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट फर्म कितना करेगी, फर्म डेबिट करेगी 2000, ठीक है। तो फर्म को क्योंकि 2000 ही बियर करना है इसलिए फर्म रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट को 2000 से ही करेगी। समझ में आ रहा है? एंड बचा हुआ रिमेनिंग बैलेंस 3000 किसको बियर करना है, रविंद्र को, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हम क्या कर देंगे, रविंद्र कैपिटल अकाउंट डेबिट, ठीक है। अब क्योंकि एक्सपेंसेस टोटल अभी पे कर दिए हैं फर्म ने, तो कैश और बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। टोटल कितना, 5000 पे कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं बीइंग रियलाइजेशन एक्सपेंसेस पेड। तो टोटल 5000 के जो एक्सपेंसेस पे किए उसमें से सिर्फ 2000 जो था वो फर्म को बियर करना था, इसीलिए रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट को हमने 2000 से किया। समझ में आ रहा है? अगर ये पूरा का पूरा 5000 ही फर्म को बियर करना होता तो यहाँ पर एंट्री क्या हो जाती, realisation account debit 5000 to cash और बैंक अकाउंट 5000। या अगर पूरा का पूरा रविंद्र को ही बियर करना होता तो जैसे कि हमने ये किया, रविंद्र के बिहाफ पे अगर पूरा 5000 पे किया होता तो Ravindra capital account debit 5000 to cash और बैंक 5000 हो जाता। लेकिन यहाँ पर 5000 में से 2000 फर्म को बियर करना है, इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट कर रहे हैं 2000 से, ठीक है। रिमेनिंग रविंद्र को बियर करना था तो रविंद्र के कैपिटल से रिकवरी करेंगे उसकी, तो Ravindra capital account debit 3000 और फर्म ने 5000 पे कर दिया तो कैश और बैंक क्रेडिट हो रहा है क्योंकि पैसा जा रहा है। समझ में आ गया? तो ये हो गया आपका बी पार्ट। चलो अब आ जाते हैं सी पार्ट पे। Dissolution expenses of rupees ten thousand were paid by Amit, a partner on behalf of the firm, ठीक है। तो यहाँ पर 10,000 का खर्चा हुआ, ठीक है, और वो किसने पे कर दिया, अमित ने पे कर दिया ऑन बिहाफ ऑफ फर्म, मतलब खर्चा तो फर्म का था, तो इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट किसका होगा, फर्म का होना चाहिए, तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा 10,000। लेकिन क्या पेमेंट फर्म ने किया, कैश या बैंक क्रेडिट होगा? नहीं, पेमेंट किसने किया, पेमेंट किया अमित ने, ठीक है, ऑन बिहाफ ऑफ फर्म। तो क्लियरली अमित का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर देंगे क्योंकि फर्म को अमित को देना होगा, अब इसको अमित कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर देंगे। B expenses paid by Amit on behalf of firm. बस, तो इतनी सी कहानी थी आपकी क्वेश्चन नंबर 5 की, ठीक है। तो तीनों एंट्रीज समझ में आ रही है, क्लियर हो रहा है कॉन्सेप्ट?
चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Next question number 6, pass necessary journal entries in the following cases. तो अगर अगेन आपको सी तीन केसेस दिए हुए हैं, ए बी सी, तो यहाँ पर आपको जर्नल एंट्रीज पास करनी है। चलो तो एक एक करके सिचुएशन देखते जाते हैं और जर्नल एंट्रीज पास करते जाएंगे। तो सबसे पहले ए पार्ट देखते हैं क्या बोल रहा है। Creditors worth rupees 85,000 accepted rupees 40,000 as cash and investment worth 43,000 in full settlement of their claim. तो क्रेडिटर्स थे कितने, 85,000 के, ठीक है। अब कैसे सेटलमेंट हो रहा है इनका, उन्होंने 40,000 एज कैश लिया, तो 40,000 एज कैश ले रहे हैं वो पेमेंट, और 43,000 इन्वेस्टमेंट लेकर वो सेटल कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली 85,000 के बदले में उनको 83,000 मिल रहा है टोटल, जिसमें से 40,000 कैश और 43,000 की इन्वेस्टमेंट है। समझ में आ रहा है? अब यहाँ पर जो ये वाला पार्ट है, असेट लाइबिलिटी के बदले असेट वाला पार्ट, ठीक है, कि लाइबिलिटी को आप सेटल कर रहे हो थ्रू असेट, या क्रेडिटर जो है वो असेट को टेक ओवर कर रहा है, उसकी कभी भी कोई जर्नल एंट्री नहीं होगी, क्योंकि मॉनेटरी टर्म्स में पेमेंट नहीं हो रहा है यहाँ पर। समझ में आ रहा है? यहाँ पर असेट और लाइबिलिटी आपस में एडजस्ट हो रहे हैं, तो इसलिए उसके लिए हम कोई पर्टिकुलर जर्नल एंट्री पास नहीं करेंगे। तो हमें यहाँ पर जर्नल एंट्री कौन सी वाली पास करनी होगी, ये वाली, ठीक है, जो 40,000 का पेमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्लियरली एंट्री क्या हो जाएगी, ये क्रेडिटर्स पहले तो आप मार चुके होगे ऑलरेडी, ठीक है, बैलेंस शीट में ले जाके आप ऑलरेडी सारे असेट्स लाइबिलिटीज मार चुके होगे, तो अब क्रेडिटर्स का अकाउंट तो आप जीरो कर चुके हो, ठीक है, क्योंकि रियलाइजेशन अकाउंट में आपने पूरा अमाउंट ट्रांसफर कर चुका है। समझ में आ रहा है? इसीलिए आपको जो भी पेमेंट है वो रियलाइजेशन अकाउंट के थ्रू ही रूट करना पड़ेगा। तो realisation account debit to cash और बैंक अकाउंट 40,000। तो 40,000 का जो आप पेमेंट कर रहे हो, ठीक है, मॉनेटरी टर्म्स में उसको आप दिखा दोगे, तो being amount paid to creditors, तो ये आपका हो जाएगा ए पार्ट। क्लियर हो गया? तो फर्स्ट एंट्री क्लियर हो गई, realisation account debit to cash account 40,000। चलिए second entry, creditors were 16,000, they accepted machinery valued at 18,000 in settlement of their claim. तो यहाँ पर क्रेडिटर 16,000 के थे, उन्होंने बोला ठीक है कि आप अपनी मशीनरी 18,000 की हमें दे दो और बात खत्म करो, ठीक है, सेटल करो। तो यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना कि अरे वो तो 16,000 के थे, वो महंगी मशीन क्यों, महंगी मशीन लेके कैसे ले सकते हैं, या ये 2,000 एक्स्ट्रा वाली मशीन कैसे ले रहे हैं, ठीक है, वो नहीं सोचना, क्योंकि dissolution का प्रोसेस ही है। यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि जल्दबाजी में आप अपनी फर्म को सब कुछ बंद कर रहे हो, तो आपको असेट्स क्या होगा, लोग फ़ायदा उठाएंगे आपका।
असेट्स आपके सस्ते में बिकेंगे और लाइबिलिटीज़ जिनकी होगी, ठीक है, वो आपसे ज़्यादा पैसा लेंगे क्योंकि आपकी फर्म बंद हो रही है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर क्लियरली आपको उस चीज़ की अकाउंटिंग नहीं करनी, आपको सिर्फ इम्पैक्ट देखना है क्या हो रहा है। एक क्रेडिटर मशीनरी से सेटल हो रहा है तो लाइबिलिटी और असेट आपस में एडजस्ट हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पर कोई भी एंट्री नहीं होगी, नो एंट्री। क्लियर हो गया? चलो C part, creditors were 90,000, they accepted building valued at 1,20,000 and paid cash to the firm rupees 30,000। तो अब ध्यान से सुनो, क्रेडिटर्स 90,000 के थे, उन्होंने क्या बोला कि एक काम करो, ठीक है, आप हमें बिल्डिंग दे दो 1,20,000 वाली जो आपकी है, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट हम ये मान लेंगे कि 90,000 तो सेटल हो गया, बट जो एक्सेस अमाउंट है वो हम आपको 30,000 रुपये वापस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो लाइबिलिटी और असेट का एडजस्टमेंट हो रहा है उसकी हमें अकाउंटिंग नहीं करनी, उसकी कोई भी एंट्री नहीं करनी, लेकिन जो ये 30,000 फर्म को कैश मिल रहा है तो कैश या बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। तो कैश और बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा कितना, 30,000 से। टू किसके थ्रू रूट करोगे, रियलाइजेशन अकाउंट। तो पैसे का लेन देन जो भी होगा वो रियलाइजेशन अकाउंट के थ्रू ही रूट होगा। तो 30,000 आपको मिल रहा है, ठीक है, भले ही क्रेडिटर्स से मिल रहा है, लेकिन क्रेडिटर्स तो अब आपकी उनकी कहानी खत्म हो चुकी है बुक्स में, क्योंकि आपने उनको मार चुका है रियलाइजेशन अकाउंट में, इसलिए जो भी पैसा मिलेगा वो आप रियलाइजेशन अकाउंट के थ्रू ही रूट करोगे। तो कैश और bank account debit to realisation account being excess amount received from creditors. Clear हो गया इतना? तो ये आपकी एंट्रीज हो गई क्वेश्चन नंबर 6 की। कोई भी डाउट हो तो पूछ लो अभी तक। चलिए, तो आई होप आज हमने जो practical problems डिस्कस किए क्लास में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 6 तक, आपको बढ़िया तरीके से जर्नल एंट्री समझ में आई है। इसमें कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, बाकी के जो भी क्वेश्चंस हैं करेंगे आने वाले अगले लेक्चर्स में। तो जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए magnet brains, stay tuned, good bye.